Dear students, today we are going to learn the fifth chapter of your English General of class 10th. आज हम आपकी कक्षा दसवीं की जनरल इंग्लिश का पांचवा चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं। इस चैप्टर में एक ऐसे व्यक्ति की कहानी बताई गई है जो कि एक ही बात को लगातार सोचता रहा, सोचता रहा और अंततः, अंत मैं नहीं बताऊंगा, पहले इस चैप्टर को पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं, उसके बाद आ, देखते हैं क्या हुआ इसमें। सो, चैप्टर का नेम है, नाम है the sneeze. The sneeze. Sneeze means छींक होती है जो सामान्यतः हर व्यक्ति को आती है। कई बार एलर्जी की वजह से, कई बार आ, किसी वजह से भी, मतलब कोई पर्टिकुलर रीजन नहीं होता है, लेकिन ये बात जरूर है कि छींकते सभी लोग हैं। So the name of the chapter is the sneeze, वो खास छींक जिसके बारे में यहाँ बताया गया है। ओके, सो यहाँ हम लोग पैराग्राफ बाई पैराग्राफ इसको समझते हैं। साथ में पढ़ते समय जो भी डिफिकल्ट वर्ड्स आएंगे उनको मैं यहाँ बताता चलूँगा। आप लोग अपनी नोटबुक पास में रखें और जो भी कठिन शब्द हैं उनकी मीनिंग्स लिखते जाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। वन ब्यूटीफुल इवनिंग, एक खूबसूरत शाम, इवान चर्वियाकॉफ, इवान चर्वियाकॉफ, ध्यान से पढ़िएगा नाम, Ivan Chervyakov, a minor official was sitting in the opera house. One beautiful evening, एक खूबसूरत शाम, इवान चर्वियाकॉफ जो कि एक माइनर ऑफिशियल था, एक छोटा अधिकारी था, was sitting in the opera house, opera house में बैठा था। ऑपेरा हाउस मीन्स ऐसी जगह जहां नाटक का सजीव प्रस्तुतिकरण होता है, जहां नाटक वगैरह प्रस्तुत किए जाते हैं। वाचिंग अ फेमस ऑपेरा, और वो वहां एक फेमस प्रसिद्ध ऑपेरा यानी नाटक देख रहा था, वाचिंग देख रहा था। एज ही सैट there, जब वो वहां बैठा था, he felt extremely relaxed. He felt extremely relaxed. Extremely means बहुत ज्यादा, रिलैक्स्ड मीन्स आराम या रेस्ट की अवस्था में वो बहुत ही रिलैक्स या आराम महसूस कर रहा था। एंड हैप्पी, और खुश भी था। बट Suddenly his face grew wrinkled. यहाँ डब्ल्यू साइलेंट है रिंकल में, W R I N K L E D, wrinkled. Wrinkled means होता है चेहरे पर झुर्रियां आना, चेहरे पर सिकन या सिकुड़न पड़ना। सडनली अचानक उसके चेहरे पर सिकुड़न आई। His eyes rolled, उसकी आंखें गोल गोल घूमी। And he held his breath, और उसने अपनी सांस को रोका। ब्रेथ, अगर B R E A T H में ई साथ में जुड़ जाए तो ये ब्रीद हो जाता है, जो कि वर्ब है, लेकिन यहाँ ब्रेथ है, ये नाउन है। ना यहाँ सांस, सांस है, हवा, सांस जो हम लेते हैं। He took off his glasses, यहाँ टुक ऑफ है, टुक ऑफ एक फ्रेजल वर्ब है। टुक ऑफ मीन्स होता है उतारना। He took off his glasses, उसने अपने चश्मे उतारे। ग्लासेस, ग्लासेस यहाँ चश्मों को कहा गया है। बेंट फॉरवर्ड, बेंट बेंड से बना है, B E N D bend माने झुकना होता है, और चूंकि ये पास्ट है, कहानी है, बेंट फॉरवर्ड आगे की तरफ झुका, बैकवर्ड पीछे की तरफ, फॉरवर्ड आगे की तरफ। एंड जब आगे झुका और क्या किया, सॉरी, ऐसा उसने भी किया होगा, उसको भी छींक आई। उसमें लिखा है आहा छू, आ, वो एक एक्सप्रेशन है कि ऐसा हुआ होगा। ही स्नीज्ड, उसने छींका। तो ये इसका पहला पैराग्राफ था। चलिए दूसरे पैराग्राफ को पढ़ते हैं। Now sneezing is not prohibited. Prohibited मतलब होता है निषेध या मनाही। Now sneezing is not prohibited, sneezing में रोक नहीं है, छींकने में कोई रोकथाम नहीं है, कोई मना नहीं करता है कि आप छींके नहीं। टू एनीवन, किसी के प्रति, किसी को भी। पेजेंट्स स्नीज, छोटे किसान छींकते हैं, पेजेंट्स, पेजेंट्स किसान। And chiefs of police sneeze, जो पुलिस का चीफ होता है, पुलिस का मुखिया होता है, वो भी छींकता है। एंड इवन पॉलिटिशियंस स्नीज, यहां तक कि पॉलिटिशियंस जो होते हैं, राजनेता जो होते हैं, वो भी छींकते हैं। एवरीवन स्नीज, सब छींकते हैं। नेचुरली, स्वाभाविक रूप से, Sherbyakov did not feel embarrassed.
Chervyakov did not feel, past indefinite tense है। Chervyakov did not feel, Chervyakov ने भी कुछ महसूस नहीं किया। क्या महसूस नहीं किया? एम्बैरेस्ड, इसको बोलते हैं एम्बैरेस्ड मीन्स असहज। उसने भी अपने आप को असहज महसूस नहीं किया। At what he had done, जो भी उसने किया था, क्योंकि सब छींकते हैं। He wiped his nose, wipe means होता है पोंछना। He wiped his nose, उसने अपनी नाक पोंछी। विथ his handkerchief, handkerchief, यहाँ हैंड कर चीफ नहीं है, इसको हैंकरचीफ बोलते हैं। इसमें बीच के कुछ वर्ड्स लेटर्स साइलेंट है। हैंकरचीफ, उसने अपनी रुमाल से अपनी नाक को पोंछा। एंड ग्लांस्ड अबाउट हिम, अपने आप को देखा। ग्लांस्ड का मतलब होता है सरसरी तौर पर देखना। पोलाइटली टू, विनम्रता से, पोलाइटली मीन्स विनम्रता से, to make sure that he had not disturbed anyone, ये देखने के लिए कि उसने किसी को डिस्टर्ब तो नहीं किया। बाय his sneezing, अपनी छींक के द्वारा, उसकी छींक से किसी को कोई असुविधा तो नहीं हुई, यह उसने नाक को पोंछते हुए देखा। आप वीडियो को बीच में रोककर और जो भी कठिन वर्ड्स की यहाँ मीनिंग बताई जाती है उनको आप अपनी नोटबुक में लिखते जाएंगे, ताकि आप जब भी अपने से पाठ को पढ़ने का प्रयास करें तो आप उस पाठ को समझ सकें। And then he felt deeply ashamed. Ashamed, ashamed means शर्मिंदा होता है। वो जब चारों तरफ देखा तो देखने के बाद बहुत ज्यादा शर्मिंदा महसूस किया, शर्म उसको आई। कारण क्या था? ही सॉ that, उसने देखा कि एन ओल्ड मैन, एक बूढ़ा व्यक्ति, who was sitting, जो बैठा था, इन फ्रंट ऑफ, ये इकट्ठा है, in front of, in front of means होता है बिफोर समवन, सामने, किसी के सामने। इन फ्रंट ऑफ हिम, जो उसके सामने बैठा था, was painfully wiping his bald spot, वो कठिनाई से, बड़े कष्ट से अपने बैल्ड स्पॉट को, गंजे सर को पोंछ रहा था, वाइप कर रहा था। And the back of his neck, और अपने गर्दन के पीछे भी पोंछ रहा था। बैक ऑफ his neck, गर्दन के पीछे का हिस्सा। विथ his glove, अपने ग्लव्स से, दस्तानों से।
एंड मटरिंग समथिंग, और कुछ बड़बड़ा रहा था। Muttering means to speak something which is not clearly audible, जो ठीक से समझ में न आए। He was Chervyakov recognised, यहां इसको ऐसे पढ़िए, चर्वियाकॉफ रिकॉग्नाइज्ड को अभी छोड़ दीजिए और he was को यहां जोड़िए तो बनेगा he was General Vizrov, he was General Vizrov of the department of highway. वो बूढ़ा व्यक्ति कौन था? जनरल विजराफ था, जो कि डिपार्टमेंट ऑफ हाईवे, राजमार्ग मंत्रालय का, राजमार्ग विभाग का जनरल था। ये चर्विकाफ को महसूस हुआ, चर्विकाफ ने पहचाना। इसका मतलब बीच में जो चर्विकाफ, चर्वियाकाफ रिकॉग्नाइज्ड लिखा है, रिकॉग्नाइज्ड का मतलब होता है पहचानना। तो चर्वियाकाफ ने क्या पहचाना कि वो जो बूढ़ा व्यक्ति है जिस पर उसने छींका है वो जनरल बिजराफ हैं, डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज के। अब आप यहाँ देखेंगे बहुत सारे इसमें कोटेशन वाले वर्ड्स हैं, कोट अनकोट वाले वर्ड्स हैं, जिसमें सिंगल या डबल इन्वर्टेड कामाज का यूज किया गया है। और जहां सिंगल या डबल इन्वर्टेड कामा का यूज किया जाता है इसका मतलब उसको किसी ने नैरेट किया है, उसको किसी ने कहा है। तो ये आपको ध्यान रखना है। I sneezed on him, thought Chervyakov. Chervyakov ने सोचा, थॉट, थिंक, थिंक से बना है thought. Chervyakov thought I sneezed on him, मैंने छींका, ऑन हिम उस पर। चर्वियाकॉफ ने सोचा कि मैंने उस पर छींका है। He is not my chief, यद्यपि वो मेरा मुखिया तो नहीं है, मेरे विभाग का तो नहीं है, but still it is awkward, but still फिर भी it is awkward. Awkward means होता है डिसरिस्पेक्ट, अपमानजनक, बेहुदा, भद्दा। I must apologise, I must apologise, मुझे माफी मांगनी चाहिए। अपोलोजाइज मीन्स माफी मांगना। Chervyakov cleared his throat, throat means गला, क्लियर मीन्स साफ करना। चर्वियाकॉफ क्लियर्ड हिज थ्रोट, उसने अपना गला साफ किया। शिफ्टेड हिमसेल्फ फॉरवर्ड, शिफ्ट का मतलब होता है किसी चीज को एक जगह से दूसरी जगह रखना। उसने अपने आप को शिफ्ट किया आगे की तरफ, फॉरवर्ड आगे की तरफ झुका। एंड विस्पर्ड, विस्पर्ड मीन्स होता है फुसफुसाना। Speak very quietly in the general's ear, generals के ईयर में उसने फुसफुसाया। क्या फुसफुसाया? I beg your pardon, मुझे क्षमा कीजिए। I beg your pardon, ये एक फ्रेज है, मुझे क्षमा कीजिए या मैं माफी मांगता हूं। पार्डन मीन्स होता है क्षमा या माफी। योर एक्सीलेंसी, हे महोदय। एक्सीलेंसी मन में पहले भी हम लोग जो हमसे बड़े सीनियर होते हैं, राजा महाराजा, उनके लिए भी इस संबोधन को यूज करते हैं। हे महोदय, मुझे क्षमा कीजिए। स्नीज्ड ऑन यू, मैंने आप पर छींका। आई एक्सीडेंटली, और फिर देखिए डैश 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 लिखा है, डॉट डॉट डॉट। इसका मतलब वो और कुछ बोलने वाला था लेकिन उसकी बात को बीच में किसी ने काटा है, ये इसका मतलब है। I accidentally sneezed on you, ऐसा कहने वाला था वो कि मैं दुर्घटनावश गलती से आपके ऊपर छींक दिया। तो जनरल कहता है नेवर माइंड, नेवर माइंड, आप उस चीज को गौर मत कीजिए, उस चीज को छोड़ दीजिए, कोई बात नहीं। फॉर हेवन सेक, भगवान के लिए, एक्सक्यूज मी, मुझे माफ कीजिए, मुझे क्षमा कीजिए। I did not mean to, मेरा यह मतलब नहीं था। तो जनरल कहता है, ये दोनों की आपस में बातचीत चल रही है। जनरल कहता है ओह सिट डाउन प्लीज, अरे बैठ भी जाओ। लेट मी लिसन, मुझे सुनने दो। लेट मी या लेट के साथ जब हम कुछ ऐसा सेंटेंस बनाते हैं तो इसका मतलब होता है मुझे ऐसा करने दें या चलिए ऐसा करें। लेट मी लिसन, मुझे सुनने दो। To what is being said, to what जो इज बीइंग सेड कहा जा रहा है, ये पैसिव वॉइस है। व्हाट इज बीइंग सेड, जो कहा जा रहा है, मतलब नाटक में जो चल रहा है उसको सुनने दो, कहने का मतलब ये है। Chervyakov was terribly confused. Terribly means होता है extremely, very big in amount, बहुत ज्यादा। Chervyakov was terribly confused. Chervyakov बहुत कंफ्यूज्ड था। He smiled idiotically. ध्यान से सुनिए, he smiled idiotically. Idiotically means होता है बेवकूफीपूर्ण या मूर्खतापूर्ण। And began watching the opera again. फिर से उसने नाटक देखना शुरू कर दिया। He looked at the stage. वो स्टेज पर तो देख रहा था, but no longer felt happy. No longer, लेकिन अब वो हैप्पी महसूस नहीं कर रहा था। Anxiety was beginning to trouble him. Anxiety was beginning to trouble him. Anxiety, चिंता।
उसको परेशान करना शुरू कर दी थी, कष्ट देना शुरू कर दी थी। ट्रबल मीन्स कष्ट होता है एंड एंग्जाइटी मीन्स चिंता। ड्यूरिंग द नेक्स्ट इंटरवल, आप जानते हैं फिल्मों में भी जब चलता है तो बीच में एक इंटरवल होता है, तो जो नेक्स्ट इंटरवल था, मध्यांतर का समय था, इंटरवल मीन्स बीच का समय, ही अप्रोच्ड जनरल बिजराफ, वो जनरल बिजराफ के पास पहुंचा। अप्रोच मीन्स होता है किसी की तरफ जाना, एंड मर्मर्ड, मर्मर्ड मीन्स होता है बड़ बुदबुदाना, बड़बड़ाना। I sneezed on your excellency, हे महोदय मैंने छींका। एक्सक्यूज मी, मुझे क्षमा कीजिए। यू सी, आपने देखा ही है, I did not do it to disturb you. अब फिर वहां वो कुछ बोल रहा था, देखिए डॉट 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 लिखा है कि मैं आपको डिस्टर्ब नहीं करना चाहता था। तो देखिए जनरल क्या कहता है, ओह enough of that. Enough, enough means होता है more than sufficient in English, Hindi में पर्याप्त या ज्यादा। यहां इसका मतलब है इनफ ऑफ दैट मतलब ज्यादा हो रहा है, ओह बहुत हो गया। I had already forgotten about it, ये फॉरगेट से बना है, forgot and forgotten. Forgotten means भूल जाना, ऑलरेडी माने पहले ही, आई हैड ऑलरेडी फॉरगॉटन, ये पास्ट परफेक्ट है, मैं पहले ही भूल चुका हूं। आप जानते हो मैंने नाइन्थ में भी बताया था, पास्ट परफेक्ट का यूज हम तब करते हैं जब भूतकाल में दो घटनाएं सब्सिक्वेंट होती हैं, वन आफ्टर अनदर होती हैं, तो जो न्यूअर इवेंट होती है वो पास्ट इंडेफिनिट में, और जो ओल्ड इवेंट होती है, पुरानी इवेंट होती है, उसके पहले की इवेंट होती है, उसको हम पास्ट परफेक्ट में लिखते हैं। I had already forgotten about it, मैं इसको पहले ही भूल चुका हूं। And you keep on, keep on ये भी एक फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब है continue. You keep on at the same thing, तुम वही चीज को लेके बार बार अभी तक डिस्टर्ब किए जा रहे हो मुझको। सेड द जनरल, जनरल ने कहा, इम्पेशेंसली, इम्पेशेंट, पेशेंस मीन्स होता है धैर्य, इम्पेशेंस माने अधीरता से। Twitching his lower lip, twitching means होता है क्रोध से फड़फड़ाना, वाइब्रेट होना, कांपना, अपने निचले होठों को फड़फड़ाते हुए गुस्से से ऐसा बोला कि मैं पहले ही भूल चुका हूं, तुम क्यों मेरे पीछे पड़े हो।
He says he has forgotten it. उसने कहा कि वह भूल गया है। But there is malice. Malice, malice means होता है दुर्भावना। दुर्भावना मीन्स किसी का बुरा करने की सोच, किसी का नुकसान करने की सोच अगर आपके मन में है तो उसको हिंदी में दुर्भावना और इंग्लिश में मैलिस बोलते हैं। But there is malice in his eyes. कहता तो है कि मैं भूल गया हूं, लेकिन उसकी आंखों में क्या है? गुस्सा है, दुर्भावना है, नाराजगी है। थॉट चर्वियाकॉफ, चर्वियाकॉफ ने सोचा। Glancing at the general, general के ऊपर नजर डालते हुए, suspiciously, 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 suspicious, suspiciously, okay, suspiciously, शंका की दृष्टि से। ही वॉन्ट इवन स्पीक, वो बोलना भी नहीं चाहता, बात करना नहीं चाहता। I must explain that I did not mean it. मुझे निश्चित रूप से एक्सप्लेन करना चाहिए कि मेरा जानबूझकर उसके ऊपर छींकने का कोई मतलब नहीं था। That sneezing is a law of nature. मैं उसको ये भी बताऊंगा कि जो स्नीजिंग है is a law of nature, ये प्रकृति का नियम है। जैसे लॉ ऑफ ग्रेविटी होती है, लॉ ऑफ कंजर्वेशन होता है, उसी प्रकार लॉ ऑफ नेचर है। ये प्रकृति का नियम है कि छींकते हैं लोग। और इस ही माइट थिंक, और मीन्स अन्यथा, ही माइट थिंक, वो ये सोच बैठेगा I was spitting, कि मैं उसके ऊपर थूक रहा था। Spitting means, uh, scattering of, uh, drop of liquid, पानी की बूंदों का, uh, थूक के रूप में बाहर आना। If he does not think so now he will later. कहता है यदि अगर वो अभी ना सोचेता होगा कि ये मुझे जानबूझकर थूका, थूका है मेरे ऊपर, तो बाद में सोच लेगा कि मेरे ऊपर थूका है। देखिए यहां से ये पता चल रहा है कि चर्वियाकॉफ एक ही छोटी सी चीज को बार-बार माइंड कर रहा है। ऑन रीचिंग होम, घर पहुंचने पर Chervyakov told his wife, Chervyakov ने अपनी पत्नी से बोला, अब, ए, कहा, okay, about the incident. Incident means होती है घटना। उस घटना के बारे में अपनी पत्नी को बताया।
She was alarmed at first. Alarm means होता है चौकन्ना या सतर्क होना। तो शुरू में तो वो थोड़ा चौकन्ना हुई, but when she learned that, जब उसको पता चला, लर्न माने सीखना भी होता है लेकिन यहाँ है पता चलना। When she learned that, जब उसको पता चला कि Bizarov was not her husband's chief, कि जो बिजराफ हैं, जनरल बिजराफ जिसके ऊपर छींका है ये, ये उसके हस्बैंड के चीफ नहीं है। She felt reassured. Reassured means होता है rest, to take rest, to feel rested, relaxed, तो थोड़ा रिलैक्स महसूस की। Still you must go and apologise. Apologise, वो पत्नी भी कहती है कि फिर भी तुम्हें जाना चाहिए। Still you must go and apologise, और माफी मांगनी चाहिए। She said, उसने कहा, he might think, वो ये सोचेगा, you don't know how to behave in society. General ये सोचेगा कि आपको सोसाइटी में, समाज में बिहेव करना नहीं आता। बिहेव मीन्स व्यवहार करना, शिष्टाचार आपको समाज में नहीं आता। That is just it, said Cherbakov. मैं भी यही सोच रहा था। I have apologized, मैंने उससे माफी मांगी है। I have apologized but he acted so curiously, लेकिन उसने इस प्रकार का व्यवहार किया, अजीब व्यवहार किया। क्यूरियसली मीन्स होता है स्ट्रेंज, विचित्र, अजीब व्यवहार किया। एक्टेड मीन्स कार्य करना या व्यवहार करना। He did not say anything sensible, उसने मुझे, मुझसे कोई भी बात तर्कपूर्ण, सार्थक बात नहीं की है। सेंसिबल मीन्स सार्थक। But then there was no time for conversation, लेकिन उस समय उसके, उस समय मुझे ज्यादा कन्वर्सेशन यानी बात, बातचीत करने का मौका ही नहीं मिला। The following day Cherbakov shaved, चर्बी का, चर्बियाकॉफ ने दाढ़ी बनाई। शेविंग को बोल, दाढ़ी बनाने को शेव बोलते हैं। Shave, S H A V E D, shave. Wore his new uniform. Wore ये वियर का पास्ट फॉर्म है। W E A R wear means पहनना और W O R E wore means पहनना। His new uniform and went to Bizarov's office, और बिजराफ के ऑफिस में गया। To explain things to him, उसको सारी घटना, सारी चीजें फिर से एक्सप्लेन करने के लिए, बताने के लिए, वर्णित करने के लिए।
In the general's reception room, general का जो आगंतुक कक्ष था, रिसेप्शन रूम था, जहां लोग आके बैठते हैं, there was a large crowd of petitioners, वहां आवेदनकर्ताओं की भीड़ लगी थी। क्राउड मीन्स भीड़ होता है और पिटिशनर्स मीन्स होता है याचनाकर्ता या आवेदनकर्ता। Sitting at a large table in the centre of the room, sitting at the large table, बड़ी सी टेबल है वहां, उसके सेंटर में वो बैठा है रूम के, was the general who had already begun his reception, जो पहले ही रिसेप्शन यानी लोगों से मिलना शुरू कर दिया है। हैड ऑलरेडी फिर से आया है, past perfect. After he had interrogated, interrogated, ध्यान से, interrogated, after he had interrogated several of the petitioners, जब उसने बहुत कई सारे पिटिशनर्स से इंटरोगेट कर लिया, बातचीत कर ली, प्रश्न पूछ लिए, जानकारी ले ली, the general raised his eyes to Chervyakov. Raised means होता है नजरें उठाना, उठाना, अपनी आंखें उठाकर जनरल की, चर्वियाकॉफ की तरफ देखा। चर्वियाकॉफ कहता है, yesterday at the opera house, if you remember your excellency, कल, यस्टरडे मैंने कल, एट द ऑपेरा हाउस, नाटक घर में, इफ यू रिमेंबर, यदि आपको याद हो, योर एक्सीलेंसी, हे महोदय, द लिटिल ऑफिशियल बिगेन, इस प्रकार से वो छोटा अधिकारी शुरू हुआ, बिगिन से बना है बिगेन। आई स्नीज्ड, मैंने छींका, and accidentally spattered on you, और दुर्घटनावश उसके छींटे, स्पैटर्ड मीन्स छींटे आपके ऊपर आ गए। एक्सक्यूज मी, मुझे क्षमा कीजिए। अब देखिए जनरल कहता है, क्या कहता है, you are talking about the same thing again, तुम फिर से वही बात करने आ गए। You are talking about the same thing again, तुम फिर से वही बात चालू कर दिए। व्हाट नॉनसेंस, बेवकूफ हो क्या? What can I do for you, अच्छा बताओ मैं क्या करूं, तुम ही बताओ मैं क्या करूं, तुम्हारे ऊपर छींक दूं? ऐसा उसने नहीं बोला। चर्व्याकॉफ टर्न पेल, चर्वियाकॉफ का रंग उड़ गया। टर्न माने मुड़ना नहीं है, यहाँ पेल का मतलब है उसका रंग उड़ जाना, पीला पड़ जाना। He won't speak to me, he will not speak to me. Won't is the short form of will not. वो मुझसे बात नहीं करता यार। He said to himself, चर्वियाकॉफ अपने आप से बोला, that means, इसका मतलब ये है कि he is angry, वो गुस्सा है। एंग्री मीन्स गुस्सा। I must explain the whole thing to him. मुझे पूरी चीज, होल मीन्स संपूर्ण, कंप्लीट चीज फिर से एक्स को एक्सप्लेन करनी चाहिए, एक्सप्लेन करनी चाहिए। When the general had finished his interview, जब जनरल ने सबका इंटरव्यू फिनिश्ड कर दिया, पूरा कर दिया, विद द लास्ट पिटिशनर, अंतिम पिटिशनर भी खत्म, एंड वाज लीविंग, और बस लीव करने वाला था, जाने वाला था, Chervyakov stepped up, step up माने आगे बढ़ना, to move forward, to him उसकी तरफ, एंड ममर्ड बड़बड़ाया। क्या बड़बड़ाया? योर एक्सीलेंसी, हे महोदय, if I dare to trouble you, यदि मैं आपको कष्ट देने का साहस करूं, डेयर, डेयर मीन्स होता है साहस, ये एक मॉडल वर्ब है, जैसे कैन, कुड, मे, माइट, ये मॉडल वर्ब्स होती हैं, तो यहाँ डेयर भी मॉडल वर्ब्स। ट्रबल में पहले ही बताया कष्ट। यदि मैं आपको कष्ट देने का साहस करूं, it is only I can assure you, मैं आपको ये विश्वास दिलाना चाहता हूं, सुनिश्चित करना चाहता हूं, from a feeling of repentance. Repentance means पछतावा, मुझे उस चीज का पछतावा भी है। I did not sneeze on purpose. I did not sneeze on purpose का मतलब है कि मैं जानबूझकर नहीं छींका, ऑन पर्पज, मेरा उद्देश्य नहीं था आपके ऊपर छींकने का। Your excellency, you must know that, हे महोदय आपको ये समझना चाहिए। The general made a fearful face, general ने एक डरावना चेहरा बनाया, फियरफुल डरावना, and waved his hand in despair, और निराशा में अपना हाथ लहराता है। वेव मीन्स होता है लहराना, और वैसे वेव मीन्स लहर भी होती है पानी की। You are simply joking sir, general Brizhov कहता है जनरल चर्वियाकॉफ से कि यार तुम मजाक बना रही हो मेरा। He said disappearing behind the door, इतना कहते हुए वो पिछले दरवाजे से बाहर चला गया, डिसअपियर हो गया, गायब हो गया।
फिर चर्बियाकॉफ सोचता है, देखिए, he says I am joking. वह बताओ, वो कह रहा है कि मैं जोकिंग कर रहा हूं, मैं मजाक कर रहा हूं। मैं मजाक थोड़ी कर रहा हूं, आपको लग रहा है मैं मजाक कर रहा हूं। थॉट चर्बियाकॉफ, चर्बियाकॉफ ने सोचा, but there is no joke about this at all. लेकिन जो मैंने बोला है इसमें तो कोई बीरबल के चुटकुले नहीं थे, इसमें तो कोई जोक नहीं था। He is a general, वो एक जनरल है, वो एक बड़ा अधिकारी है। And he can not understand what a common man like me, वो इतना नहीं समझ सकता कि एक छोटा सा कॉमन मैन, आम आदमी, लाइक मी, मेरे जैसा, is going through, is going through. ये गोइंग थ्रू जो है ये गो थ्रू है, गो से गोइंग बना है, through, go through. Go through means होता है कष्ट सहना, कठिनाई से गुजरना। वो ये कहता है कि जनरल को ये समझ में नहीं आ रहा कि मेरे जैसा एक सामान्य कॉमन आदमी कितने कष्ट से गुजर रहा है, कितनी कठिनाई से गुजर रहा है, उसको कितना कष्ट हो रहा है। I am not going to beg, मैं फिर से उससे विनती करने नहीं जाऊंगा। बेग, बेग मीन्स होता है विनय करना, निवेदन करना। That man, उस आदमी से, पार्डन अगेन, क्षमा मांगने। I will write him a letter, मैं उसको एक चिट्ठी लिखूंगा। अब मैं मौखिक नहीं, अब मैं लिखित में उसको बताऊंगा कि मैं छींका हूं कि नहीं हूं। But I will not come here again, लेकिन मैं दोबारा यहां नहीं आऊंगा। Chervyakov could not stop thinking. Chervyakov की जो थिंकिंग थी, दिमाग में वो जो चल रहा था, वो रुका नहीं, स्टॉप नहीं हुआ। अबाउट द इंसिडेंट, उस घटना के बारे में। एज ही वॉक्ड होमवर्ड, जब वो घर की तरफ चला। होमवर्ड, आप बैकवर्ड, फॉरवर्ड, अपवर्ड, डाउनवर्ड पढ़े हैं, आज यहाँ होमवर्ड्स आया है। होमवर्ड्स मीन्स घर की तरफ। He did not write that letter to the general, उसने जनरल को पत्र भी नहीं लिखा। He thought and thought and thought, वो लगातार थॉट सोचता रह गया। But he could not think of anything to write, सोचता तो रह गया लेकिन लिखने लायक वो कुछ नहीं सोच पाया। He could not think of anything to write, लिखने के लिए उसने कुछ नहीं सोचा। He decided to go back to the general the following day and explain everything in person. जब वो कुछ लिख नहीं पाया तो उसने डिसाइड किया कि वो गो बैक, फिर से जाएगा जनरल के पास the following day. Following day means होता है अगले दिन। And explain everything in person, और हर चीज पर्सनल जाके व्यक्तिगत मिलकर बताएगा। चलिए फिर से पहुंच गया, अगले दिन भी पहुंच गया। I came yesterday and troubled your excellency. कहता है कि सर कल मैं आया था और आपको कष्ट दिया था। ही मम्बल्ड, बुदबुदाया। अब उसकी आवाज कांप रही है, उसके मुंह से आवाज ठीक से निकल नहीं रही है, इसलिए यहाँ मम्बल्ड आया है। जब आपकी बात स्पष्ट रूप से न निकल पाए, हकला रहे हों। He mumbled as he faced the general, जैसे ही उसका सामना हुआ। फेस्ड माने चेहरा नहीं, यहाँ फेस्ड वर्ब है, वर्ब मीन्स, अ, एक्शन वर्ड है। जैसे ही उसका सामना हुआ। But not with the idea of joking, मैं आपको कल कष्ट तो दिया था, लेकिन मेरा उद्देश्य आपका जोक, आपका मजाक उड़ाना नहीं था। योर एक्सीलेंसी रिमार्क्ड, ऐसा उसने कहा। I wanted to ask for your forgiveness, मैं केवल आपसे क्षमा मांगना चाहता था। फॉरगिवनेस मीन्स होता है क्षमा करना या क्षमा देना। बिकॉज व्हेन आई स्नीज्ड, क्योंकि जब मैं आप पर छींका, I did not dream of joking, उस समय मैं कोई जोक का स्वप्न भी नहीं देख रहा था, तो आपसे मैं जोक कैसे कर सकता हूं, मजाक कैसे कर सकता हूं। How could I dare do such a thing, जिस चीज को मैं सपने में भी नहीं सोचता उसको मैं यथार्थ में आपके सामने कैसे कह सकता हूं, कैसे मैं आपका मजाक उड़ा सकता हूं। To joke would be to show no respect for persons, किसी का मजाक उड़ाने का मतलब है कि हम उस पर्सन की रिस्पेक्ट नहीं करते हैं, उसका आदर नहीं करते हैं। तो देखिए जनरल बिजराफ क्या कहते हैं, get out roared the general. General जो था दहाड़ते हुए बोला, निकल जाओ यहां से। Suddenly quaking and growing red. Quaking means होता है कांपना, गुस्से से कांपना। अचानक गुस्से से कांपते हुए and growing red in the face, चेहरा लाल करते हुए उसने बोला जोर से, गेट आउट, निकल जाओ। व्हाट, क्या? विस्पर्ड चर्बियाकाफ, चर्बियाकाफ फुसफुसाया, है? कहता है get out. He was horrified. Horrified means होता है फियरफुल, अफ्रेड, डर जाना। He was horrified to see the general general so angry. General को इतना गुस्से में देखकर वो टूट गया, वो अंदर से पूरा हिल गया था। Something seemed to break inside Chervyakov. Something, कुछ, सीम, सीम्ड मीन्स प्रतीत होना, टू ब्रेक टूटता हुआ, इनसाइड अंदर की तरफ, चर्वियाकॉफ, चर्वियाकॉफ के अंदर कुछ टूटा ऐसा महसूस हुआ। He stumbled through the door, वो बड़ी कठिनाई से दरवाजे की तरफ घिसटा, and out into the street, और सड़क पर आ गया। He could not see or hear a thing, वो ना तो उसको कुछ दिख रहा था ना उसको कुछ सुनाई दे रहा था। And he crawled along the pavement. Crawl means होता है मैकेनिकली चलते जाना, क्रॉल मीन्स एक तरह से घस, घिसट, घिसटना होता है। तो उसको स्वयं पता नहीं था कि मैं चल रहा हूं कि नहीं। वो पेवमेंट यानी फुटपाथ जो सड़क के किनारे पट्टियां बनी होती हैं पैदल चलने के लिए, उनके सहारे चलता रहा। ही वॉक्ड होम मैकेनिकली, जैसे कोई मशीन चली जा रही हो उसी प्रकार वो भी घर की तरफ चला गया। And when he reached there, जब वहां पहुंचा, he lay down on a sofa, तो वह एक सोफे में लेट गया, ले डाउन, लेट गया, without without taking off his uniform, बिना अपनी यूनिफॉर्म को टेक ऑफ किए, उतारे, एंड एंड डाइड, मर गया। सो, इसको लिखा था एंटोन चेकोव ने। बड़ी ही इंटरेस्टिंग स्टोरी थी। ये एक स्टोरी थी जिसमें हमको ये सोचने को मजबूर किया है कि आखिर हमें किसी चीज पर कितना विचार करना चाहिए, किसी चीज को कब तक सोचना चाहिए, क्या उसको इतना ज्यादा सोचना चाहिए, क्या वो घटना इतनी बड़ी है या हम उसको बड़ा बना रहे हैं। तो इस प्रकार से इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन हो गया है। इसके क्वेश्चन आंसर्स और बाकी Exercise हम अगले वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।